प्रोपर्टी बाजार में निवेश की सटीक सलहा के साथ प्रेश है आपका पसंदीदा शो प्रोपर्टी इंडिया नमस्कार मैं हूँ अंजली इस्थवार आज के इस खास शो में हम नजर डालेंगे कि दिल्ली में आम आत्मी पार्टी की सरकार बनने के बाद दिल्ली की शकल अगले पांच साल में किस तरह बदल सकती है ये तो आपको पता है कि प्रोपर्टी पर और ज्यादर जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट ndtv.com slash प्रोपर्टी पर देख सकते हैं जो आप देखना चाहते हैं लेकिन पहले आपको पता देते हैं कि आज क्या क्या है खास आम आद्मी पार्टी को भारी बहुमत मिलने के बाद क्या दिली बनेगी वर्ल्ड क्लास सिटी दिली में आवास की समस्तियाए निप्टाने के लिए क्या है आम आद्मी पार्टी की योजनाए बीस हजार लीटर प्रती महिना मुफ्त पानी और बिजली में पचास फीस अदी की कटोधी को लागू करने के लिए पैसा कहां से आएगा और पूर्ण राज्य का दर्जा मिलना और दिली के नगर निगमों के साथ तालमेल करना क्या होगा आसान दिली क्या वर्ल्ड क्लास सिटी बनेगी? आम आत्मी पार्टी दिली में भारी बहुमत के साथ सत्ता में काबिस हो गई है अब हर दिलीवासी की नजर है उसके काम पर क्या वो अपने की ये वादे पूरे कर पाएगी? आपके कुछ एहम वादे हैं दिली के लिए पूर्ण राजिका दर्जा, बिजली आधे दामों पर हर घर को हर महीने 20,000 लीटर मुफ्त पानी, 500 नए स्कूल, 20 नए कॉलेज, 50,000 पबलिक शौचाले लिस्ट बहुत लंबी है हम पूरी यहाँ पर गिरा नहीं सकते हैं लेकिन इस लिस्ट को हम यहाँ पर मुद्दा जरूर बना रहे हैं और इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जो की स्पोक्सपर्सन है आपके साथ ही है सुदीर वहरा जो की आर्किटेक्ट है और अर्बन प्लैनर है साथ ही हमारे साथ मौजूद है मनीश कुमार जो की मैनेजिंग डिरेक्टर है स्ट्रेटीजिक किंसल्टिंग जेलल इंडिया के आप सबका स्वागत है हमने ये जो पैनल है ये काफी मिक्स्ट पैनल बनाया है ताकि हर तरह के लोग यहां और हर तरह का यहां उपिनियन और राए ली जा सके तो संजे सिंग आप से शुरुआत करते हैं आपकी पार्टी अब दिली की सरकार में है तो सबसे पहले सवाल आपी से आप लोगों में काफी आप में विश्वास था कि आप लोगों को पून बहुमत मिलेगा और आप सरकार बनाएंगे लेकिन अगर इस तरह का confidence था तो आप लोगों ने planning भी शुरू करी दियोगी कि आखिर दिली के लिए क्या करने वाले है तो दिली के लिए जो सबसे पहला मुद्दा और सबसे एहम मुद्दा आप के लिए रहेगा जिसे आप पूरा करना चाहेंगे वो आप पार्टी का क्या है पहली बात तो ये कि लगातार ये एक चर्चा चल रही है कि हम अपने किये गए वादों को पूरा कैसे करेंगे ये समझना बहुत महत्तुपूर है कि हमने ये सारे मुद्दे सीधे सामिल नहीं किये अपने गोशना पत्र में इसके लिए हमने डेली डायलाग चलाया जिसमें हमारे आसीस खेतान जी उस कमेटी को हेट कर रहे थे और अलग-अलग सेक्सन के साथ हमने बाचीत की उनके मुद्दे को उठाया और जो जरूरतें थी उसको हमने गोशना पत्र में सामिल किया यह जो पूरा कारिकर्ण है यह पांच साल के लिए है कुछ बातें हैं जिसको हमें तात्कालिक रूप से पूरा करना पड़ेगा जैसे आपने बजली की बात कही पानी की बात कही और महिलाओं को सुरक्षा देने की बात कही इन सारे मुद्नों पे हमने जो फैसले लिये हैं उसको तत्काल काम करने का प्रयास हम लोग सुरू करेंगे बिजली का दाम आधा करना इसलिए मुस्किल नहीं है कि अगर आपको याद हो कि जब नीजी कमपनियां दिली के अंदर लाई गई तो उसमें क्या दलील दी गई यही कहा गया कि यह कमपनियां डिस्टिबूशन लास कम करेंगी और जैसे जैसे डिस्टिबूशन और ट्रांस्मिशन का लास कम होता जाएगा वैसे वैसे बिजली का दाम कम होता जाएगा जब ये कमपनिया आई नीजी कमपनिया उस समय 55% distribution और transmission लास था दिल्ली में बिजली का आज घटके 15% हो गया है यानि 40% जो distribution और transmission का लास कम हुआ उसका फायदा भोकताओं को मिलना चाहिए था बिल्कुल नहीं मिला इसकी वज़ा क्या है क्योंकि बिजली कमपनिया अपने एकाउंट्स में तमाम तरीके की हेरा फारी फेरी करती है जो 2010 में बरजंदर सिंग ने उस चीज को पकड़ा भी था जो DERC के चेर्मेन थे तो मुझे लगता है बिजली का दाम आधा करना कोई मुश्किल काम नहीं है सुरुआत में जरूर हमें सबसीडी देनी पड़ेगी लेकिन जब हम C.A.G. के आउडिट करा लेंगे तो जायस तोर पे दिल्ली में बिजली का दाम आधा किया जा सकता है दूसरा पानी मुफ्त करना 20 किलो लीटर ये कोई इतना खर्चे का काम नहीं है जिसको सरकार नहीं पूरा कर सकती है तोटल जो बजट आएगा बिजली और पानी का जो वादा हमने किया उसको पूरा करने के लिए वो एक हजार करोन के या डेड़ हजार करोन के आसपास आएगा पूरे साल का जो बहुत मुस्किल का काम नहीं है चली आप ये कहरें कि दिल्ली सरकार मादा रखती है ये सब काम करने में सुदीर साब आपके पास आना चाहेंगे आपने दिल्ली सरकार के साथ काफी काम किया है दिल्ली में क्या दिक्कते हैं दिल्ली की क्या प्रॉबलम्स है आपको क्या लगता है कि क्या इतना आसान वाकई में दिल्ली की दिक्कतों को हल करना है जितना यहां संजे जी कह रहे है हाँ इतना मुश्कल नहीं है जितना बनाया जाता है दिल्ली का बेसिक जो इंफरस्ट्रॉक्चर है वो काफी ठीक है और उसके अंदर इंप्रूब्मेंट्स करने के लिए काफी जगा भी है इट इस नौट इंपॉसिबल टास्क यह सिरफ इन लोगों को देखना पड़ेगा कैसे प्रायरटाइज करना है हाँ यह डीडीए डीए और क्योंके लैंड इनके हाथ में अभी नहीं है अब इन अदर नहीं है यह एक तरह का बादा होगा पर अगर यह अब जो सुनने में आया है के पोलीस आज वेल अज लैंड डीडीए और टाउन प्लानिंग और प्लानिंग के अब स्टेट गवर्मेंट में आ जाएगी तो इतना इतना मुशकल नहीं है काम करना इस नौट इन इंपॉसिबल टास्क अट अल मेरे ख्याल से यहां पर जो मुद्दा अभी उठ गया है सुदीर साब ने जो बात उठाई यह वो शायद आपके लिए सबसे एहम मुद्दा होगा वो है कई ऐसी चीज़ें जो आपके कंट्रोल में ही नहीं आपके काबू में नहीं है क्योंकि आपको पून राजे का मुद्दे में उठाया मैं बोलता हूँ इस पर देखिए जो दिली की बात अगर आप करें दिली में बहुत सारे बिभाग ऐसे हैं जो हमारे अंडर में आते हैं सीधे दिली गवर्मेंट के अंडर में जैसे हेल्थ है जैसे सप्लाई डिपार्टमेंट है आर्टियो डिपा कार के अंडर में आते हैं और आप देख लीजिए कि जब हम ये कह रहे हैं कि हम रिश्वत खोरी कम करेंगे आज रोज मर्रा की जिन्दगी में आदमी किस बात से परेशान है सबसे बड़ी प्राब्लम उसके लिए है कि छोटे छोटे कामों के लिए उसको रिश्वत देनी पड़ती है तो रिश्वत खोरी पे हम रोक लगा के एक तत्काल फाइदा पहुँचाएंगे जो पूर्ण राज स्टेट हुट की बात आपने कही उसके लिए आपने देखा होगा अभी मुख्य मंतरी की सपत तक नहीं लिया है अरविन केजरिवाल ने लेकिन प्रधान मं मजबूत करने में यकीन रखते हैं राज जी मजबूत होगा तो केंद्र मजबूत होगा संगी धाचे में उनका यकीन है ऐसा उनोंने कहा है तो हम उनसे सहयोग की अपेक्षा रखते हैं लेकिन दिल्ली सरकार के पास भी जितने विभाग हैं उसके माध्यम से भी हम एक सकते हैं कुछ भी चेंज बदला दिल्ली सरकार नहीं कर सकते जितना है उतने में ही कर सकते आपको क्या लगता है क्या जब तक पूर्ण राजय का मुद्दा नहीं सुरज जाता है आप अपने वादे पूरा कर पाईगी हमने यह देखा है कि हमने यह देखा है कि दिल्ली मे development और implementation के लिए दो authorities जम्मेबार हैं पहली है DDA जो master plan बनाती है और पूरा उसका implementation बगएरा करती है दूसरी है MCD और NDMC जो पूरा maintenance और infrastructure को बहतर करने में साहिता करती है इन दोनों का control central government के पास है और अगर हम बात करें कि दिली को हम world class city बना पाएंगे या नहीं तो इन दोनों का सायोग बहुत जरूरी चाहिए अगर हमें residential बनाना है या commercial बनाना है या even school भी बनाना है तो उसके लिए master plan में provisioning की जरूरत है और master plan के हिसाफ से ही development हो सकती है जो DDA करता है तो इसके लिए center के साथ support और center के साथ सहयोग की बहुत जरूरत पड़ेगी सुधीर आप क्या मानते हैं कि कितना जरूरी है यहाँ पर central government को अभी जो आप अगर यह जो नई सरकार बना रही है उसको support देना और खास तौर पर दिल्ली को अगर हम एक शहर के तौर पर देखते हैं उसके विकास के तौर पर देखते हैं आप कितना जरूरी मानते हैं अलरी इनके पास हैं municipality के schools हैं और उनकी improvement करने के लिए बहुत scope है इस वकत government schools, MCD schools लोगेरा ठीक से नहीं चल रहे है नए खोलने के लिए हाँ इनकी पात सही है कि इनको सही हो चाहिए होगा DDA का और central government का पर पराने कामों के अंदर redevelopment करने के अंदर repair करने के अंदर अभी त पड़ेगी इनको, so instantly इनके पास Delhi Jal Boat भी इनके नीचे है, so water is not a problem, that does not have to go back to the central government के लिए कुछ पूछने के जूरत नहीं है, तो कई areas हैं जहां पर इनको start, ये start कर सकते हैं अपने आप, और पहले start हुए हैं, और central government के सहयोग के बगएर काफी काम हुआ है, N-D-M-C के area में जो नगरपाले का school improvement हुई है, वो एक example है, Knot Place की redevelopment हुई है, उस तरह की redevelopment बहुत सारे commercial areas की मांग है, वो इनके पास अपने हाफ अभी है सारा कुछ अपने हाथ में, land और planning central government के पास है, मानते हैं, और जब तक वो आता नहीं है state government के अंदर, और मेरा मानना है कि वो आएगा किसने किसी time क्योंकि ये 1956 का पराना साथ सौब पराना law है, the NDA Act जो है, जब तक वो आता नहीं है, इसका ये मालम नहीं कि और काम नहीं कर सकते, और भी बहुत काम करने के लिए है, बहुत काम करने के लिए है, सार्ट करने के लिए, संजे, स्कूल का मुद्दा उठ रहा है तो मैं आपसे यही जाना चाहूँगी कि पांच सो स्कूल मेरे खाल से आप लोगों ने कहे हैं पांच सो स्कूल, पांच साल में खोलना और वो भी नए स्कूल, पहला तो आपको लगता है कि जलूरी है, क्या और दूसरा, यह कर पाना, इसके लिए वक्त और इसके लिए पैसा, कहां से आएगा? दिल्ी में, मैं पिछले तीन सालों से रह रहा हूँ, और जगंए जगंए कई इलाकों में गया हूँ, दिल्ी में बहοत सारे इलाकें ऐसे हैं, खास طور से आउटर दिल्ी का इलाका, गाओ का इलाका, नजब गिए का इलाका, unterwegs का इलाका, बवाना का इलाका, उन वाकों में बच्चों के सामने दिक्कते हैं तो एजूकेशन हमारे लिए सबसे बड़ी प्रात्मिकता है इसलिए बजट का एक बड़ा हिस्सा लोगों को सिक्षित करने पर उनको एजूकेट करने पर बच्चों को खर्च किया जाएगा और यह प्रैक्टिकल है इसमें निश्चित तोर पर हमको लैंड की जरूरत होगी लेकिन जब हम सुराज की आइडिलोजी की बात करते हैं तो बहुत सारे लोग आप देखिएगा अपनी लैंड देने के लिए भी आगे आएंगा अगर सरकार हमारा सही योग नहीं करेगी तो हलाकि मैं उम्मीद करता हूँ कि सरकार का सही योग मिलेगा अगर नहीं मिलेगा तो उसमें भी लोगों की मदद लेके भी हम स्कूल बनाएंगे और जो अभी बहुत इंपॉर्टन बात कहीं सुधीर जी ने हमारे पास जो स्कूल है उसको हम बहतर से बहतर बनाने की पूरी कोसिस करेंगे वो तो तक्काल हम कर सकते हैं वो हमारे हाथ में है तो यह स्कूल जो ह मनीश सुधिया सिक्षा मंतरी थे तो उन्होंने जाके कई स्कूलों का डारेक्ट विजिट भी किया था वहां हालत देखी थी बहुत सारी दिक्कते हैं वहां बच्चों के सामने तो उस समय जितना हम कर पाया थे किये थे लेकिन वह काफी नहीं था अब क्यूंकि समय तो ज्यादा बेहतर काम कर पाएंगे मनीश यहां पर अगर स्कूल ही देख लें तो निगम के जो स्कूल है उनमें MCD का कंट्रोल भी चलता है तो आपको क्या लगता है कि यहां MCD जो कि अल्रेडी तीन हिस्सों में है उसके अलावा NDMC भी है हमारे तो दिली कैंट भी है तो इतने सारे बोर्ड इतने सारे निगम यह सब मिलकर के जिन हर किसी में अलग पार्टी का कंट्रोल जब चलता है तो आपको क्या लगता है कि वो तालमेल देखने को मिल पाएगा अगर अगर एक्जिस्टिंग स्कूल को रीडवलोप यहां बेटर बनाने की बात है तो वो कर जा सकता है कोई इतना बड़ा काम नहीं है जैसे जैसे संजेजी ने का कि उसकी उपर फोकस रहेगा तो मेरे ख्याल से वो एक करने वाली चीज है और जो जो शुरू में करी जा सकती है तालमेल बनाना एनी विच वे वुड बी रिक्वाइट क्योंकि अलग अलग आप लोगों ने काफी सारे मुद्दे उठाए थे उन में से एक मुद्दा है यमुना की क्लीनिंग का भी तो यमुना को साफ करने का मुद्दा हर पार्टी उठाती है लेकिन आज तक यमुना में कोई सफाई हमें देखने को नहीं मिली है तो संजे जी उसके लिए आप ल अप्लीक की participation नहीं लेंगी जब तक आप इस पे जनता का सहीयोग नहीं लेंगे यमुना को या देश की किसी भी नदी को सब्ख्श नहीं किया जा सकता है तो मुझे लगता है कि हम आम आदमी पार्टी की सरकार का हम लोगों की सरकार का जो जो उसकी प्रात्मिक्ता होगी इसमें हम ये भी कहेंगे कि इसमें लोगों का सही होग हम कितना जादा से जादा ले सकते हैं इसको भी हम देखेंगे सरकारी इस तरफ पर जो प्रयास हो सकता है वो होगा लेकिन वो अभी तक जो हुआ है उस तरह से तो करने का कोई मतलब नहीं बड़ी बड़ी बजट आया यमना को साफ करने के लिए उस बजट का कहां इस्तेमाल हुआ कुछ पता नहीं ये जरूर है कि जो बजट हम यमना की सफाई के लिए लगाएंगे वो पूरी इमानदारी से उसका खर्च करेंगे और उसको साफ करने के लिए पूरा प्रयास करेंगे लेकिन बगएर जनता के सहीयोग के यमना की सफाई का काम इतना आसान नहीं है जिस बड़े पैमाने पर यमना को प्रदूसित कर दिया गया है और सुच्चता की बात हो रही है तो यहाँ पर पब्लिक टॉयलेट्स की का भी मुद्दा उठा देते हैं पचास हजार पबिक टॉयलेट्स स्पसेस्अ और करीब 0.5 ल disposus में आपने बनाने की बात कही है सुधीर जी दिली में पब्लिक कि कमी को तो हम पबिक टॉयलेट्स की कमी को तो हम अच्छी तरह से जानते है अज जी तरह से जानते हैं कि बढूता तो है क्योंके अगर वो बेसिक फशलिटी नहीं हैं तो फिर वर्ल्द क्लास सिटी कैसे बोल सकते हैं पर मैंने यह कहना चाता हूं कि जमीन है इनके लिए इनके लिए फशलिटीज बनाने के लिए स्पेस है कोई प्रवल्म नहीं है सिर्फ प्रॉपर प्लानिंग करके और जगा ढूंड के यहां पर इनको होना चाहिए वहां हो सकते हैं बन सकते हैं यह हैं खान मार्केट फॉर इंसरंस थान मार्केट के अंदर नव पबलिक टॉलेट बने होएं आपको शाद मालूम नहीं होगा उन स यूज करना वो दूसरी बात है अगर वो साफसुत्रे रहेंगे और लोगों को आज़त पढ़ जाएगी यूज करना तो फिर यूज भी हो जाएंगे तो यह नीज जगा है मारे पास और अगर इनके पास विल है तो यह काम बड़े अराम से हो सकता है इसमें कुई लबी च को खास करके अर्बन सेटिंग में शहरों में आकर के इस्तेमाल करना पसंद करें सिविक फेसिलिटी को सफाई होनी उसकी जरूरी होती है साथ ही वो इस तरह का होना चाहिए कि वो सेल्फ सस्टेनिंग भी हो जैसे रेविन्यू मॉडल भी उसका सही हो तो आप क्या मानते है कि दिल्ली में इस तरह का प्लानिंग लाने के लिए आप पार्टी की सरकार को किस तरह की कोशिश करने पड़ेगी हम बात यहां पर टॉयलेट जैसी चीज़ की कर रहे हैं लेकिन बहुत जरूरी मुद्दा है यह मैं आप से यही कहने लगा था जब आपने कहा कि उनके उपर होडिंग लगे होते हैं या बैनर लगे होते हैं पर हम जो समझ में नहीं आता कि वो आड के लिए बनाए गए है या लोगों के जाने के लिए और इस्तेमाल करने के लिए बनाए गए है आपके सवाल का जवाब इंडिया में भी और इंडिया के बार भी और एड करने से जो जो रेवन्यू आता है उसको आप अच्छे तरीके से ये यूटिलाइज करो तो बहुत अच्छे तरीके से आप उसका मेंटेनाओ कर सकते हैं और जैसा कि खान मार्केट में ने देखा है, आप जाके देखें, बहुत अच्छे टॉयलेट हैं और लोग यूज भी करते होंगे मेरे हिसाब से, तो इसे सेल्फ सस्टेनिंग मॉडल जो हमें बनाने के जुरुत है, ऐसे ही और जगों के उपर जो और जैसे स्कूल्स हो गए जैसे रिवर बैंक डिवलमेंट वगरा हैं, उसके लिए भी ऐसे कुछ मॉडल प्राइवेटाइजेशन अगर लेके आए, तो तो डिवलमेंट अच्छे तरीके से करी जा सकती है, तो संजी जी आप लोग ओपन है इस पूरे आइडिया की तरफ की प्राइवेट से भी कु कैसे इस्तेमाल किया, पब्लिक के बीच में जाते थे, स्वराज के तहत, उनके साथ महला सभा की मीटिंग करते थे, और जो उनका प्रस्ताव आता था, वही काम हमारे विधाय को ने किया, पिछले आठ महीने के अंदर, लेकिन दिल्ली में अगर आप टॉयलेट की प्राब जाना पड़ता है, और कई बार अपरात का सिकार होती है, कई बार उनके साथ तमाम तरीके की घटनाए होती है, जो हमने उत्तर प्रदेश में भी देखा कि किस तरह से वहां घटनाए हुई है पिछले दिनों, तो दिल्ली के अंदर एक बड़ी प्राब्लम है ये, और उसक रहना जल्दबाजी होगी, लेकिन उसको करने के प्रती हम प्रतिबध है, उसको पूरा करने के प्रती, पूरी तरह से हम प्रतिबध है, फिलाल हम एक चोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, लेकिन जब लोटेंगे तो जानना चाहेंगे कि आखिर अनाधिकरित कॉलोनियों को लेक और किस तरह से उसे प्लान को क्रियान्वित करें।